English Language and Literature की वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए Literary Mind YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि सारी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका Literary Mind के इस YouTube चैनल पे दोस्तों आज बहुत इंटरस्टिंग स्टोरी के बारे में बात करेंगे नाम है The Fine Balance लिखा किन के द्वारा गया है? Rohinton Mystery के द्वारा दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज्यादा helpful होगी अगर आप एक English Honors की स्टूडेंट हो और आपके इस लेपस में ये वाला टेक्स्ट है ये वीडियो बहुत ज्यादा important होगी आपके examination point of view से हर एक वो चीज discuss की जाएगी जो की exam में पूछा जाता है सिर्फ deep summary नहीं पता ही जाएगी इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो की बताया जाएगा story में क्या-क्या है जो मैं present करूँग इस वीडियो में characters की thorough knowledge ठीक है? characters के बारे में अच्छे से ताकि आपको character sketch अगर पूछ ले जाए exam में तो कोई दिक्कत ना हो दूसरा deep summary तो अल्रेडी बताया मैंने background topics के बारे में discuss करेंगे और themes के बारे में background topic में क्या-क्या discuss होगा वो भी जान लो ताकि आपको पता चल जाए कि video कितनी जाजा helpful होने वाली है 1947 से जब इंडिया आजाद हुआ था उस time की भी बात करेंगी वो वाला background link होगा जब इंडिया में casteism की problem थी caste discrimination की इसके अलावा बात करेंगी हम 1975 से 77 की बीच में internal emergency के बारे में जिसे impose कर दिया गया था जबरदस्ती इंद्रा गांदी के द्वारा ठीक है तो यह दोनो topic link होगे इसके बार 1984 का आपका जो sick rights है उनके बारे में भी discuss करेंगे अब अब literature हुआ बहुत असान अगर आपको हर एक वीडियो की notification चाहिए या फिर आपको examination point of view से PDFs चाहिए, critical essays चाहिए तो आप directly telegram में आप download कीजिए और search कीजिए literary mind, youtube और इसके बाद बहुत सारी PDFs आपको मिलेंगे यहाँ पे story समझनी से पहले आपको पता होना चाहिए characters के बारे में तो यह मैंने 4 characters, major characters जो हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं आपको दिगे 4 major characters कौन-कौन से हैं, om, prakas, iswar, manek और dina dayal story स्टार्ट करनी से पहले मैं बता दूँ कि मैं story को बहुत ही अच्छे तरीकी से present करूँगा क्योंकि आप वीडियो किसले देखने आये हो क्योंकि आपको original text या फिर तो समझनी आया या फिर आपके पास time उतना नहीं है कि आप original text पढ़ पाऊ तो अगर मैं story के बात करूँ तो story जो है na सफल हो रही है कभी present में story गूम रही है कभी फिर past में जा रही है फिर present में गूम रही है फिर past में जा रही है इस टाइप से सफलिंग है story में तो आपको हर एक major characters जो है यह 4 इनके past के बारे में मैं पहले पता हूं अचीह, तो start करें, start करते हैं दीना द्याल से, ठीक है, दीना द्याल के जो father थे, वो एक doctor थे, और ये चाहती थे कि मैं doctor बनूँ, बट इनकी father की death हो गई, ठीक है, आप भी दीना द्याल, dependent हो गई अपने भाई, नुस्वान पे, ठीक है, मदर तो कुछ कर नहीं सकती था नहीं के लिए नुसवान भाई बड़ा है तो यहीं करेगा तो नुसवान पर डिपेंडेंट हो गई अब बात आती है कि नुसवान भी कितना करे तो लास मीन उने इसकी पड़ाय लिखाई सब कुछ छुटवा दिया कि भाई तुम घर बैट जाओ तुम खाना के बारे में जाना रही किसे दीना दीयाल के बारे में अब दीना दियाल की ज़ादी करवा देते हैं मुष्वान इसके भी साधी बीजह करवा देता है तकि ये सेटल हो जाए अच्छे से लेकिन साधी के शाल साधी शादी के तीन साल बाद ही जस्ट इनके husband की भी death हो जाती है, यानि कि वही बात होगे कि इसको settle करने के लिए तो एक तो इसके marriage करवा दी, बट स्टिल ये फिर से dependent होने के कगार पे आ गई, तो अब इसके पास दो choice हैं, इनके जो husband की death हुई थी, वो cycle पर जाते ये वक्त हुई थी, road पर ठीक हैं, अब इनके पास दो choice हैं, या फिर तो ये अपने खुद के पैरों पर खड़ी हो जाएं, दूसरा भाई के पास रहे, तो भाई के पास रहना तो मंजूर नहीं था, क्योंकि भाई जो है abusive था तो दूसरा इसने प्लान चुना वही कि अपने पैरों पर खड़ी होंगी तो उसने एक अपार्टमेंट लिया बॉंबे में, और वहाँ पे इसने टेलरिंग का काम स्टार्ट किया, लगबग 20 साल तक इसने टेलरिंग करी हैं, बोईडरी का काम इसने करा बट अब इसकी आखी जवाब देने लगी थी क्यों? आखों की रोसनी कम होने लगी थी अब ये एक middle aged women बन चुकी है, ठीके? इतनी बात समझ जाई ठीके? अब इनकी अपार्टमेंट में ये तीनों लोग रहने आते हैं, कौन? ओम परकास इस्वर और मानेक हम जान लेते हैं ओम परकास और इस्वर के बारे में इस्वर जो है ओम परकास का चाचा है और आप ऐसे समझ लो कि इसका चाचा ये है और चाचा अगर है तो ये भती जाए, अफकोर्स अब इनके past के बारे में जानते हैं तो आपको बता दू ओम प्रकास इसवर दुखी और आपका नरायन इस सारे जो है नीची कास्ट के लोग है और इनको story में बताया गया है कि यह चमार है जो कि चमडो का काम करते हैं, leather का काम करते हैं और यह तक बताया गया story में कि यह अपने काम को छोड़ नहीं सकते क्यों नहीं छोड़ सकते, दबाव है कहां कहां उपर के जो भी उपर क्लास के लोग थे उनका दबाव था कि भाई तुम यह काम चोड़ नहीं सकते इसवर और नरायन, ठीक है अब इन्होंने साधी कर ली तो इनका एक बच्चा पैदा हुआ लड़का था, ओम प्रकास नाम से तो इसलिए यह भतिजा हो गया क्योंकि यह तो इन्हीं के भाई है नरायन के भाई है तो यह भतिजा हो गया ओम प्रकास अब नरायन यह दुखी दुखी चाहता था कि मैं मैंने lifelong जो है kobler का का काम किया है, mochi का का काम किया है kobler in the sense, chamde का का काम किया है, चमार हूँ मैं तो मैं अपने बेटों को at least थोड़ा सा जो है उची कास्ट वाला काम सिखा हूँ तो इन्होंने जो अपने बेटे को tailoring का काम सिखाया किसको सिखाया इसवर ओम प्रकास मतलब बेटे क्या हो, नरायन को और इसको सिखाया, इसवर को tailoring का काम, ठीक है अब दिक्कत यह हुई इस ने तो tailoring का काम सिखा दिया अपने बच्चे को लेकिन ठाकूर को यह बात पसंद नहीं आए क्योंकि एक उपर कास्ट का व्यक्ति है इसने सोचा कि तेरी हिमत कैसे हुई अपने बेटे को tailor बनाने की तो आप देख सकते हो कि जनी बड़ी problem है यह आपे ठीक है मतलब आप personal liberty है यह नहीं personal liberty नांग की चीज तो इसने जो है इसके बेटे को मरवा दिया नरायन को और इसको और इसके पूरी परिवार को जिंदा जला दिया, जिंदा समझे लेओ जिंदा जला दिया और इसको पेड़ से टांग के फासी चड़ा दी इसको नरायन को इस बंदे ने तो ये बहुत ही political गून समझे लो गूनडा टाइप का है ये अपने गाउं का ठीक है जहां पर ये सारे रहते थे कौन-कौन नरायन इस वर ओमपरकास और आपका दुखी ठीक है ठाकूर वहां पर गुंडा टाइप का इंसान है अब बात करते हैं हमने इनके पास्ट के बारे में जान लिया अब जो है प्रेजेंट के अगर बात करें तो ये प्रेजेंट में कर क्या रहे हैं अब सिंस इसके फादर की तो दैथ हो चुकी है वोमपरकास के father तो ये थे ना नरायन इनकी death हो चुकी है तो अब ये दोनों जो हैं बाहार निकल चुके है बाँबे बाहार निकल चुके है कमाने के लिए क्योंकि अब गाउं में कुछ बचा निये है इनके father की death हो गई दुखी के पूरे परिवार को जला दिया गया क्योंकि इसके तो पापा थे दुखी तो इसके तो पूरे परिवार को जला दिया तो अब बचाई क्या इनका तो यह चले जाते हैं कहां ये चले जाते हैं, बॉमबे कमाने के लिए बाई फॉल्ट क्या है, इनको जो रहना पड़ता है, बॉमबे में एक slum type में रहना पड़ता है बाद में ये फिर जो है, दीना दयाल के घर पह ही आ जाते हैं, अपार्टमेंट में, और फिर इनको रेंड पे करते हैं अभी लिंक करूँगा अब बात कर लेते हैं मानिक के बारे में तो मानिक जो है कस्मीरी लड़का है जो की पढ़ने में बहुत तेजी था मतलब ऐसे समझ लो पढ़ने में तेज था और अपने फादर के बारे में बताता कि इसके फादर को जो है अच्छे खासे कोला बनाने की कोला कोई कुछ चीज हो की उसकी नॉलेज थी पर आप जो है industrialization आने की कारण क्या इसकी फादर की भी जो हाथ की कारे गिरी थी उसकी कोई कीमत नहीं बची अब ठीक है कोई कीमत नहीं बची यानि in the sense मतलब इसके फादर जो है बेरोजगार होने लगे तो अब मानिक पढ़ाई पूरी करने के लिए refrigeration का कोई course करना था इसको refrigeration का तो उसकी दीनादयाल के apartment में रहने लगता है इससे पहले ही hostel में रहता था बढ़ होस्टल में उसको मननी लगा तो इस दीनादयाल के apartment में रहने लगा तो अब present की बात करते हैं ये सारा हमने past जान लिया इनके बारे में इनके बारे में और इनके बारे में अब present की बात करते हैं दिना दयाल जो है एक apartment लेके रह रही है कि इसको self sufficient बनना है अपने पैरों पे ख़ड़ा होना है नुस्मान के उपर dependent नहीं रहना इसका भी काम बन गया और उनको जॉब मिल गई काउं में तो कुछ था नहीं मानेक भी इनके पास रहने आ जाता है और तो दीना दयाल पीजी टाइप का बना लेते हैं पेंगेस टाइप का और दीना मानेक को जो है रखने लगती है और यह तीनों रेंट देते हैं इसको ठीक है और यह इनको जो है पे भी करती है इनके बदले लेकिन बहुत मिनिस्क्वल अमाउंट पे करती है और अपना प्रॉफिट देखना चाहती है कि यह भी जो है फ्री विमेन बनना चाहती थी अपने उपाओं पर खड़े होना चाहती थी अब कंडिशन तो यह है यह जो मैंने चीज बताई थी आपको कास्टी सेजम की वो 1947 वाला पार्ट था ठीक है सुछले है अब इसारे किसके अदीन अधेल कि कहां अपट्मेंट में अपंट्मेंट को तो रहने के लिया था लेकिन के अश्छोटा सा ब्रेंचर की तो इंककर पर और अपट्रो धंकिया देता है कि इसको शनटपे ।ूर्ठ के तो कर दे साथ आध ये बता तु अपने अपार्टमेंट में बिजनस के उचला रही है है मैं ज्याधा चार्ज लोंगा तो दीना द्याल न ला इस चीज से बचने के लिए कि मेरा हश्बंड है और फोई दोनों मेरे बच्चे हैं ठिक है, ये दोनों मेरे प्रेजेंट की कहानी अब लग गया है देश में क्या 1975 का इंटर्नल एमर्जेंसी और आब आते हैं बैगराउंड पे इंटर्नल एमर्जेंसी में हुआ क्या क्या था देखिए सबसे पहले तो यह था कि इंद्रा कानून लगा दिया 1975 में और यह बोल देगा कि भाई आपके फंडामेंटल राइट्स खत्म नाहीं तो आप गवर्मेट के बारे में कुछ उल्टा सेदा बोल सकते हो नाहीं कुछ चाप सकते हो इस सारी चीजें जो है इसमें इस कानून में मतलब इस एमर्जंसी के टाइम पर आपका वैसे फंडामेंटल राइट जो है सस्पेंट हो जाता आपको पता होना चीए ठीक है अब और एक प्रॉब्लम आईए 1975 के टाइम पर यह फैमिली प्लानिंग के नाम पर जबरदस्ती लड़कों को पकड़के उनका जो है sterilization कर दिया गया sterilization समझ रहे आप टैस्टी जो है वह काट दिये गए ताकि वह आगे जाके कभी फादर ना बन पाए ठीक है आगे जाकर कभी बाप ना बन पाए ठीक है जबरदस्ती जिसको मिला पकड़के कर दिया sterilization यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम ती दो जुगी जुपडियां थी ना देखो फैमिली प्लानिंग के नाम पे तो वेस्कटोनोमी कर दिया ठीक है स्टेलाइजीशन कर दिया तीसरी प्रॉब्लम यह कि गाउं यह आपके सहर में जुगी जुपडियां इनको क्लीन करने के नाम पे क्या करा लोगों को बॉंडिड लेबर टाइप में बना दिया यानि कि लोगों को ट्रक में भरा जाता था और बोला जाता था कि तुम यह वाला काम करो यह वाला काम करो और पे के नाम पे कुछ भी नहीं होता था यह वाली बात याद रखना यह कहां की सारी बाते च चलाना मुश्किल हो गया है ठीक है है अब यह जो है यह सिंस यहां पर रह रहे थे दीन अदेयल का भी जो है बिजनस टाइप का जो भी चल रहा था इसमें बहुत ज्यादा प्रब्लम होने लगी अब जो है ओम प्रकास और ओम्परकास्त और इस वर यह चाहते थे इसी बीच में कि वो अपने गाउं चले जाएं, ठीक है? इसी बीच में वो चाहते थे कि गाउं चले जाएं, बट रहें होता क्या है, इनको वहां कि State Police के द्वारा पकड़ लिया जाता है, और दिनात-दयाल का जो Apartment होता है, सिटी को beautify करने के नाम पे इनके घरों को बुल्डोजर चलवा दिया जाता है यानि कि जितनी भी जुगियां जोपडियां थी उनको तहस्नेस कर दिया जाता है गौवर्मेंट के द्वारा अब ये चारों क्या हो गए बेघर हो गए चारों बेघर हो गए ये बिचारा इसकी तो पढ़ाई पूरी मतलब होती ही क्या सर्टिफिकेट मिलने वाला था तो इसका भी बुरा हल है अभी तो फिलाल ठीक है तो ये दोनों तो बेघर हो गए ये भी बेघर हो गए और ये तो बूर्डोजर चल गया, अब इनके मन में आया किया मगशिक्ण करें तो करें क्या GZ पकड़ लिया जाता है, पुलिस के दवारा और जबरदस्ती इन से रोडों का काम करवाई जाता है, ट्रक में भरके इनको भेड दिया जाता है, कहां पे bonded काम करवाने में, कि ये काम करना पड़ेगा तुम्हें, सड़क बनानी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि जो सबको जीमेबारी लेनी पड़ेगी, ये आपको सड़क बनाना है, मितलब city को beautify करना है, उसके नाम पर इन दोनों को पकड़ लिया जाता है, ये दोनों जैसे तैसे वहाँ से, वहाँ पर उनको एक beggar man मिलता है, जो कि एक dalal type का है, यानि कि जितने भी beggar है उनका एक malik type का है, वो क्या करता है, सबी जितने भी गरीब हैं उनको कहता है कि भाई, तुम भीक मांगना और भीक मांगे मेर को देना, तो ये जैसे तैसे उसको जो है, बड़ाई गूस type का दे के वहाँ से निकलने में कामियाब हो जाते हैं, और वहाँ से फिर move कर जाते हैं कहां अपने गाउं में, लेकिन गाउं में भी इनकी problems sort out नहीं होती, जहां से इस वर ने दरजी का काम सिखाता, असरफ नाम होता उस लड़के का, वो अब बुढ़ा हो चुका है वो उसके घर पर रुखते हैं क्योंकि इनका अपना घर तो दुखी वगएरा सब को जला दिया है, तो उनका तो कुछ भी नहीं बचाब, तो ये दोनों तो वहाँ पर चले जाते हैं, असरफ के घर में, और दिना दयाल को, सिंस इसके घर पर बुल्डोजर चलवा दिया ग अप असरफ की कहानी सनो, मतलब असरफ के इधर की कहानी सनो, एक दिन क्या होता है, ठाकूर जा रहा होता है रास्ते में और यह दोनों पीछ में आजाते हैं, तो यह ऑमपरकास थूक देता है, उसकी और Direction करके, मुह दारे तो यह सोता अब मैं बदला लोगांगा, तू न पढ़ता है इन दोनों को जबरदस्ती पगड़वाता है और दोनों का sterilization करवा देटा है इस बिचारी की तो चलो आप यसे समझ सकते हो कि इस बीचारी की तो उमर ही निए हुई थी अभी अभी कितने 18-20 साल का रहा हो गयी इसका भी sterilization करवा दिया और साधी भी काटना पड़ता है क्या करना पड़ता है? काटना पड़ता है बिचारा यह अपंग हो गया हैंडिकेप्ट हो गया और यह बिचारा उमर से पहले ही बाप बनने से वन्चित रह गया मतलब इसको वैसकेटोनोमी कर दिया गया इसका ठीक है तो यह दोनों इनके साथ हो गया यह बिचारी dependent होगे अपने भाई पर यह बिचारा जो मानेक था यह अरड़ी बहुत नाखुस था अपने college की जिंदगी से क्योंकि ragging होता था हुआ पर अब बिचारा जब buldozer वगयरा चले सहरों में तो यह भी अपने क्या हुआ प्रेजिडेंट के इसी politics के चकर में इसको मार दिया जाता है और मानेक बहुत ज्यादा दुखी होता इस चीज से कि यार दोस्त को मार देगा बट फिर भी केर नहीं करता इस नहीं जाता क्योंकि यह सोचता है यार मेरे तो interest से बाहर था यह politics वगयरा इसकी अविन अविनास ही था इनकी बहनों का main source अब इनकी बहनों को यह डर है कि हमारी साधी करवाएगा कौन क्योंकि आप तो डौरी चीए बहुत जादा तो इनकी बहने सारी suicide कर लेते अविनास की बहन ठीक है यह तो आपको यह आपका सारा कुछ हो गया इसका present का अब यह सारा कुछ मानेक बीच में चला गया तक अहां दुबाए काम करने क्योंकि इसकी जो है जोब लग गई थी अच्छी खासी जगए ठीक है 1984 में वापस आता है इंडिया में तो सब कुछ बिकार हो गया है ठीक है बहुत बुरी-बुरी खबरे सुनता है इंद्रा गांदी की assassination हत्या हो ग करता है यह सोता है चलो यार बुरी-बुरी खबरे मिल रहे हैं दीना द्याल सेही बात करताऊ हूं अगर कुछ सची खबर मिलत दीना द्याल यह तो आपने बुल्डोजर वगेरा चल गया तो घर में ये तो और ज्यादा बुरा हल है अपने भाई पर डिपेंडेंडेंट होने लगी है फिर दिना द्याल से इनके बार में पदा चलता है क्योंकि देखो ये दोनों क्या है एक तो एक का स्टेरिलाइजिसन करवा दे गया एक अपंग ह हो गया है अब गाउं में जब ये असरफ के घर में रह रहे थे न असरफ की भी देथ हो चुकी है और असरफ के असरफ की देथ हो चुकी है और असरफ के जो दमाद थे उन्होंने वह वाला घर बेज दिया तो ये दोनों तो वहां से मतलब सिटी से तो भागे भागे गाउ उसे भी इनको भागना पड़ गया, reason reason, असरफ की दैत हो गई वापस इनको city में आना पड़ा और ये दोनों फिर से जो है एक bagger बन गए, एक trolley, trolley होती है न trolley, चक्खे वाले trolley, उसमें इसको बिढ़ा दे गया इस वर को और ओम परकास एक रसी से खिचता और ये बिचारा भीग मांगते हैं, मतलब your दोनों भीग मांग के अपना काम चला रहे थे तो मानेक भी गुजर रहा होता है, ये दोनों भी गुजर रहे होता हैं तो ये दोनों मांगते है साहब करके, तो मानिक उनको पहचान नहीं पाता, तीक है, दिना दयाल के पास जो है मानिक जाता है, पूछता है कि क्या क्या हुआ, तो देखता है या दिना दयाल की तो ओरड़ी हालत खराब है, अपने भाई के उपर डिपेंडेंट है, दूसरी चीज, इनके बारे में अगर पूछता है, कि हम चारों तो अच्छे खासे तरीके से रह रहे थे, तो अब हमारा क्या हुआ, तो ये फाइंड करता है कि यार, इन दोनों तो भिखारी बन गए हैं, भीक मांग रहे हैं सडकों पे, इतनी जादा बूरी खबरे सुनके, इसका दिमाग खराब हो जाता है, उसके बाद ये क्या करता है, वापस जब अपने घर लोट रहा होता है, घर लोटते लोटते, ट्रेन में ही होता है, तो एक एक्सप्रेस ट्रेन आ रही होती है साइड से, वहाँ जाके ये जंप कर दे गया और इस टाइप से सारा कुछ जो है, स्टोरी फिर यहाँ पे फिनिस हो जाती है, तो ये पूरी स्टोरी थी दोस्तों, बहुत ही डीप तरीके से मैं आपको बताई, अब बात कर लेते हैं, हम 1947 का इंडियन पार्टिशन में आपको अरड़ी बताया कि बहुत ज्यादा किस चीज की प्रॉब्लम कास्टिसिजम की, 1975 से 1977 में आपको गिनवा दिया, मैंने क्या क्या, गरीबों की हालत कराब, स्टेरिलाइजेशन का बहुत बड़ा बुरा हाल था, जिसको पकड़ो, करवा दो स्टेरिलाइजेशन, तीसरा ये, ब्यूटिफिकेशन ओप सिटी के नाम पर bonded labor, काम करवाओ, पैसे में मत दो, तो ये सारी problem थी, तो characters हमने देख लिया, deep summary देख लिए, background बता दिया, आप आज आते हैं, themes पे, themes पे आते हैं, themes को discuss करते हैं, I think आपको दिखरा होगा इतना part, अब बात करता हूँ मैं themes की, तो conflict आपको आराम से देखा जा सकता है किस-किस के बीच में, father son के बीच में, father son कोन? कोन father son? मानिक और उसके पिताजी, क्योंकि मानिक चाहता था कि मेरे पापा जो है, वो भी innovation करें, वो भी industrialization तरीके से cola बनाई, बट ऐसा नहीं हो पाया, और caste and class के बीच में जो हैं, आपको आराम से देखा जा सकता है, for example, political आदमी था, political आदमी था, वो अपनी political power को use करता था, गाउं में जो voting होती थी थी, खाली पर्चे लिये लिये जाते थे लोगों से ठपा मरवाय जाता था अपने नाम पे, कि मेरे को तुम vote दो ना दो, बट तुम बस आओ, paper लो, ठपा मैं मारूंगा, मैं ही जितूंगा, confirm इस टाइप से यह वाली problem जो है, बहुत जादा देखी जा सकती थी, जो उपर caste के लोग है, वो अपने आपको ज्यादा उंचा समझते थे, गरीब जो हैं उनको तो, जो lower caste के थे, जैसे यह दुखी का परिवार था, एक lower caste में था, चमार था, तो उनको entry तक नहीं दी जाती ठाकुर, अगर ओम परकास ने थूक भी दिया था, इसकी साइड मूँ करते वे, तो उसने जो है, उसके पूरी परिवार को बरबाद किया ही किया था अरड़ी, पास्ट में, ओम परकास के साथ भी जो है, उसके जो father, manhood था, वही छीन लिया उससे, ठीक है, उसके इस वर को हमिशा के लिए एक अपंग बना दिया, भिखारी बना दिया, डाइस्पोरा की चीज आप आराम से थीम देख सकते हो, डाइस्पोरा और रोइंटन मिस्ट्री खुट डबल डिस्प्लेस्ट डाइस्पोरिक राइटर है, ठीक है, डाइस्पोरा क्या होता है, आप जब अप इसको डिस्प्लेस्मेंट, डिस्प्लेस्मेंट होता है अपनी जगे से दूसरी जगे जाना, फॉर एक्जामपल, गाओं के किनारे जो नदी के किनारे जो गाओं बसा था उसको छोड़ के ओम परकास और इसवर कहां गए थे, समुद्र के किनारे वाले बोंबे में, तो ड आती है, बहुत इंपोर्टन है, हमेसा इंसान जो है, लेकिन वो टूट जाता है, कई बार सफल हो जाता है, तो हो पन डिस्पेर आप आराम से देख सकते हो, हर एक करेक्टर में हो पन डिस्पेर है, ओम परकास ले लो, वो बहुत पढ़ा लिखाता कुछ करना चाहता था, म बिटी बन गए रहे गए सब यहां पे, at the end of the story, तो यह कुछ था, अब आते हैं, बात करते हैं, आप लोगों की बीच, थोड़ा सा appropriate title के बारे में, the fine balance, क्या title appropriate है, जी हां, बिल्कुल, आप लाइफ में क्या करते हो, अपनी लाइफ को balance करते हो, for example, जब कुछ बुरा हो र खुछ रखनी के कोसिस कर रहे थे, ठीक है, last में, story में एक चीज और रहे थे बताने को, यह last में जो है, इसवर, दिना दयाल, और ओम परकास, जो है, ओम परकास और इसवर तो भिकारी बन गए हैं, और यह तो अपने इसके, नुस्वान के वहाँ पे रह रही है, दिना दय तो जब नुस्वान और इसकी वाइफ घर पे नहीं होती थी, यह इन दोनों भिकारी को, मतलब जो भी इनके दोस्त टाइप में समझ लो, अब भिकारी भी समझ लो, तो इन दोनों को भुलाती थी, घर में खाना खिलाती थी, मतलब जब भी जुरत पड़े, इनकी मदद कर तो दोस्तों यह था पहुती भेहतरी इन धंक से मैंने सोचा कि आप लोगों को बताया जाए इस टोरी, मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस स्टोरी को सेर करो दूसरों दोस्तों तक, अपने दोस्तों तक, ठीक है, सबी को बताओ, मुझे पता है कि हर एक जगह इतने कहीं तो professors की availability भी नहीं है, कई ऐसे colleges हैं, कई ऐसे universities हैं, तो आप क्यों न मदद करों दोस्तों कि मैं भी तो एक मदद कर रहा हूँ, मैं खुद आप लोगों की मदद कर रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ, आप भी share करो इस वीडियो को, knowledge share करने से बढ़ता है, ठीक है, कहते ह किजिए इस वीडियो के बारे में बताइए उनको कि इस चैनल के तुरू से बहुत सारी वीडियो जो एंगली साओनस की upload की जाती है, next वीडियो में आपको क्या मिलेगा, next वीडियो में आपको important questions के बारे में बताए जाएगा, find a balance के, और hope and despair वाली theme को और elaborate करके मैं बताऊ और जितने भी themes होंगे उनको elaborate करके अलग से बताऊँगा अगली वीडियो में, ठीक है, और भी कुछ miss हो गया तो आप comment box में pin कर सकते हो मेरे को, follow कीजिए, whatsapp आप कर सकते हो मेरे को इस number पे number लिख देता हूँ मैं, 838301845448, 8383018454, you can contact me at this number, आपको paid notes की भी सुविदाव उपलब्द कराई जा रही है, ठीक है, अगर कोई चाहता है कि मैं paid notes लूँ है, फिर मेरे से live classes करें, paid classes, तो वो भी सुविदाव उपलब्द है, तो share कीजए अपने दोस्तों, like कीजए कि इस वीडियो को मेहनत अगर पसंद आई मेरी तो, और subscribe करते हुए आगे बढ़िए, जीवन में आगे बढ़ना है, कभी भी hope रखना है, despair कभी मत पलना अपने मन में, ठीक है, मैं बद करते हैं के लिए हमेसा तयार हूँ आपके English learners course के लिए, धन्यवाद.